आज है सनिवार के ब्लॉग में आपका बहुत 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 स्वागत है कैसे हो आपने मुझे कॉमेंट करके बताईएगा जरूर और अभी सुभा के बात रहे हैं तो चलिए इस वीडियो को स्टाट करते हैं जो होता है आगे बलूग मुझे करते हैं तो तो वीडियो में आगे बड़ा उससे पहले चैनल को कर दो सब्सक्राइब वीडियो को कर दो लाइक और कॉमेंट करना ना भूलिए फ्रेंड और फैमिली के शाहत अपने वीडियो को शेर करिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं यहांども lackey बनाना गीस पेशन ले लिया उसमें टालाग अजवाइन ज्रूजी मसाले मैं आपे अलक रेशली शच्राइब टाले झीरा झील में एकड़्यूण मृत्या, व्ोड़ क्ष लेयर टालो कर दाले लेगिता है you आप लोग भी आजाओ खालो एंड मेरा ये सनीवार का लंच है और तीन रोटिया मैंने लिटी सैलेट लिया था खूब सारा और कदुकी सब जी पकड़ी दाल और ना सनीवार के दिन साम के टाइम मतब दोपार के बाद से ना मेरा मूड इतना आफ हो गया था कि मैंने कैमरा ही उख्ताया ऑढ Two एसा मन हो था हुआ थे कि खूब किसी को पकड़ के रोख लेती जी भर क्रीए कि थोड़ा सान सुकून सबस identifies होता था कि कुछी सीजहcket की होटा है है होनी को से नहीं कर सकते हैं रोने का मन होता है कि हम रोलेते क्या पता रोने से यामारी problem सॉ excel हो जाता है तो मैंने सनीवार को कुछ भी नहीं किया और संडे के सुबत से फिर मैंने वीडियो कंटीनिव करी क्योंकि यह मेरा काम है अगर मैं यह नहीं करूंगी तो मैं जो भी थोड़ा बत अपने फैमिली के लिए अपने लिए अर्रिंग करती हूं नहीं कर पाऊंगी तो मेरा एक का संडे को मैंने सुबह से वीडियो स्टार्ट किया और जो है ना चावल जब हम फटकते हैं तो जो टुकड़े वाले चावल निकलते हैं हम इसको गाह की भासा में खुदी बोलते हैं तो हमको लग रहे हैं जादे था देख सकते हैं कितनी कौंटिती है केजी के हिसाब से मैं न चावल के आटे वाला नमकीन बनाऊंगी और आदा जो है ना इसको एक दिन के लिए फिर भीगोंगी साफ करके फटक के अभी तो धुली हूं इसको सूख जाने के बाद फटक के और इसको फिर से एक रात के लिए भीगो के सुबह में काला नमक कलोजी डालके अजवाइन इसको बॉयल करके ना और कीप वाले से जो नोजा लाता है उससे हम नमकीन बना लेंगे धूब में तो बहुत अच्छा लगता है और जो आटा पिस्वाऊंगी उसका भी नमकीन बना लोगे इसके बाद से फिर आ गई थी किचन में और सुबह में ही संड़े को मैंने सारे फ्रकान कीचन मे खकड़ने के लिए निकाली नुकर्षे छे-सारा जडिब्ब्य के पृःफटकी ठीशलीप में श्यूज़ी का मैं निकालीक के राथ है नोंकि juice, फिर फिर जada है. के आदत हैं जहां किसी डिबब्य को निकालती है कुछ सामान किचन में खाने में डालने के लिए तो जब हमको डिबबय पे थोड़ा सभी चिप उप घख ठी तो मेरा मन ना पता नहीं रहता है कि मैं उसको धुल के साफ करके रख दू तब भी यूज करूं फिर डिबो को तो यहां पे ना सारे छोटे दिबे दूल के और मैंने इस वाले टोकरी में रख लिया हैं और बड़े डिबे जो है ना उसको भी धूल लूगी तो बड़े डिबो में जो जादे कॉबंटेटी में शमाना थे उसको रखती हूं आजिव में चान ट्रव भी में मसामल नमक जो खाल नमक य चोट यहां शथे तो उसको में रखती हूं बाहर मैंने शुबह में ही ज़्याद डाल लश्यान बाहर कि खड़े अतनेस थे तो मैं उसको धूप दिखा दिया तक ही जब ना потश़ाती बड़ोब्बह थे दूलु तो इसको मैं धूप में डाल दूँगी क्योंकि धूप लगने से डिब्बे अच्छे से सूप जाएंगे वैसे तो अंदर भी रख सकती थी लेकिन धूप में अच्छे से सूप जाते एक तम बिल्कुल भी डिब्बों में मुश्चर नहीं रहता है इसके बाद से जो मैंने धूला था खुदी चावल के टुकड़े तो इसको डाल दूँगी मैं चादर पे छट पे डाल दी हूँ इस सूप जाएगा साम तक बहुत अच्छे तरीके से और जब नीचे आई ना तो आदे गंटे एक गंटे मैंने और भी काम किये थे जैसे जो चूड़ा मैंने लिया क्योंकि संड़े वाले दिन आज वाले दिन सिस्टर ने सुबह में खाना बनाया है तो मैं खाना नहीं बनाई हूँ तो मेरा लेट से आज नहाना हुआ है तो मैंने शोचा है सब काम फीनिस कर लेते हैं उसके बाद थोड़ा जो भी टाइम मिलेगा रिलाक्स कर लेंगे क्य बिखरेंगे तो और दिब्ब्र रॉच अधर धिल्च के पारे да बीपम यंहेंㅇन झालते में कान आधब let together अधित प्लास्टिक के गड़ते हैं की सब्राथ प्रखे से रहेंगे और फिर डिबबे धुल के सुखने बाद मैं इसको अच्छे से रख लोगी चोटे-छोटे देखे कि इतने डिबबे भीता निकाला था, उसामान फिर से रख दिया, डिबे धोके सुखा के, तो ऐसे करने से थोड़ा फ्रेशनेस रहता है, देखो, जब किचन साफ सुथरा रहता है, मेरा मानना है कि किचन हमको बहुत A1 का नहीं चाहिए, हमको टाइल्स, मारवलवला किचन नहीं चाहिए, अगर हमार इससलिए था, प्रेश सा फिल होता है, किचन गंदा रहा तो देखो कैसी फीलिंग आती है, कि तो आदमी रहता है जह साफ सुथरा इसलिए आदमी रहता है करता है चीज़ों को अपने घर को सकरातमकता बनी रहा, जैसे लिए निगेटी वाइफ से गंदगी के कारण हमाइ चात्वत बाते कर से में बहुत दिंटक न buscarको मुझाइमद भादेना रूट्प सोफीन चात्टी त्थे मला जांगे सब्सक्सा कन किसे में। झाल झाल